नमस्ते प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा नौवीं लोकवाणी हिंदी का दूसरा पाठ उसका अध्ययन करेंगे। पाठ का नाम है झुमका। झुमका इस कहानी के लेखक हैं सुशील सरित जी। सुशील सरित जी आधुनिक कथाकार हैं। उनकी कहानियाँ, निबंध विविध पत्र पत्रिकाओं में प्रायः छपते रहते हैं। अब देखिए, यह जो झुमका कहानी है, यह वर्णन, वर्णनात्मक कहानी है। जीवन की किसी घटना का रोचक प्रवाही वर्णन कहानी है। प्रस्तुत कहानी के माध्यम से लेखक सुशील सरित जी परोपकार, दया तथा मानवता आदि गुणों को दर्शाते हुए उन्हें अपनाने का संदेश दे रहे हैं। समाज के पिछड़े वर्ग के प्रति हमारा व्यवहार सहानुभूतिपूर्ण होना चाहिए, यह इस पाठ से वे समझाना चाहते हैं। तो देखिए, इस पाठ की जब हम शुरुआत करते हैं तो ऊपर एक वाक्य लिखा हुआ है, शिक्षित स्त्री प्रगत परिवार, इस विधान को स्पष्ट कीजिए। देखिए, इस विधान को स्पष्ट करते कि यदि घर की स्त्री शिक्षित होती है तो जो घर होता है वह आगे बढ़ता है। जीवन जीते हैं तो बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, उन समस्या उन समस्याओं का हल निकालने का प्रयास यह शिक्षित स्त्री करती है। अच्छे विचार अपने साथ पनपती है, बच्चों को भी अच्छे विचार देती है, इससे पूरा जो घर होता है उसकी प्रगति होती है। तो देखिए, आप भी अपने विचार इस विधान को स्पष्ट करते हुए दे सकते हैं, आप अपनी कॉपी में वह लिख भी सकते हैं। अब देखिए, इस पाठ को देखते हैं कि कहानी में क्या बताया गया है। कांति ने घर का कोना कोना ढूंढ मारा, एक एक अलमारी के नीचे बिछे कागज तक उलटकर देख लिए, बिस्तर हटाकर दो दो बार झाड़ डाला, लेकिन झुमका न मिलना था न मिला। अब देखिए, यहाँ तो बताया जा, जा रहा है कि जो झुमका है शायद वह गुम हो गया है और वह ढूँढने के लिए कांति ने घर का कोना कोना, एक एक कोने में उसने ढूंढा है। अलमारी के नीचे जो पीछे कागज है वो भी उलट कर देखे हैं, बिस्तर हटाकर दो दो बार झाड़ डाला, मतलब ऊपर नीचे कर दिया है, लेकिन वह झुमका नहीं मिला। झुमका मतलब कान में पहनने का एक गहना होता है। यह तो गनीमत थी कि सर्वेश को झुमके के बारे में पता ही नहीं था, वरना सोचकर ही कांति सिर से पांव तक सिहर उठी। अब देखिए गनीमत, गनीमत का मतलब मुफ्त का माल, लूट का माल, ऐसा भी होता है। लेकिन यहाँ जो अर्थ है, संतोष की बात है। यह तो गनीमत थी कि सर्वेश को झुमके के बारे में पता ही नहीं था। मतलब ये तो संतोष की बात है, धन्य की बात है कि सर्वेश को झुमके के बारे में पता ही नहीं। जैसे देखिए, कोई चीज़ हमारी गुम हो जाती है तो अपने माता पिता हमें डांटते हैं। जैसे नया कंपास बॉक्स लिया है, यदि वह पहले दिन ही गुम हो जाता है तो हम भयभीत हो जाते हैं। लेकिन यदि किसी को नहीं बताते मतलब संतोष की बात होती है, किसी को बताते नहीं या किसी को मालूम नहीं होता, उसी प्रकार सर्वेश को झुमके के बारे में पता ही नहीं था। वरना सोचकर ही कांति सिर से पाँव तक सिंहर उठी। सिंहर उठना मतलब भय से कांपना। नहीं तो यदि उसे पता होता तो वह ज़्यादा भयभीत होती। अभी पिछले महीने ही तो मिन्नी की घड़ी खोने पर सर्वेश ने किस तरह पूरा घर सर पर उठा लिया था। मिन्नी उसकी बेटी है कांति की, सर्वेश कांति के पति है। मिन्नी की जो नई घड़ी थी वह खो गई थी, इसलिए सर्वेश ने शोर मचाया था। घर सर पर उठा लेना, शोर मचाना। कांति ने हाथ में पकड़े दूसरे झुमके पर नजर डाली। कल अपनी पूरी दो साल की जमा की हुई रकम के बदले में झुमके खरीदते समय कांति ने एक बार भी नहीं सोचा था कि उसकी पूरे दो साल तक इकट्ठा की हुई रकम से झुमके खरीदकर जब वो सर्वेश को दिखाएगी तो वे क्या कहेंगे। अब देखिए, घर में खर्चे के लिए पैसे होते हैं, लेकिन उनमें से भी कुछ बचाकर बा, बाजू में रखे जाते हैं। तो उसी प्रकार कांति ने भी दो साल में ऐसे ही कुछ पैसे जमा किए हुए थे, रकम पैसे। तो देखिए, उसके बदले में जमा किए हुए पैसे में उसने झुमका खरीदा था और खरीदते समय एक बार भी उसने सोचा नहीं कि यह सारी कमाई देकर मैं झुमका ले रही हूँ। देखिए, हमारी भारतीय संस्कृति की परंपरा होती है कि सोना सभी लोग खरीदते हैं, जो बुरे समय में भी काम आता है और एक इन्वेस्टमेंट भी होती है। तो देखिए, उसने तो वैसे फिजूल तो खर्चा किया ही नहीं था, ये जो पैसे थे एक इन्वेस्टमेंट ही थे। इसीलिए उसने मन में ही सोचा कि यदि मैं खरीदती हूँ और सर्वेश को दिखाऊंगी तो वो क्या कहेंगे, शायद उन्हें भी अच्छा लगेगा, ऐसे उसके मन में आया है। दरअसल झुमके का वह जोड़ा था ही इतना खूबसूरत कि एक नज़र में ही उसे भा गया था। भा जाना मतलब अच्छा लगना। दो दिन पहले ही तो रमा को एक सोने की अंगूठी खरीदनी थी।
वही शोकेश में लगे झुमके को देखकर कांति ने उसे निकलवा लिया। अब देखिए उसकी सहेली रमा है, रमा को सोने की अंगूठी लेनी थी और ये दोनों भी जोहरी के पास गए थे, सुनार के पास गए थे। तो देखिए वहाँ एक शोकेश में वह झुम झुमके उसने देखे और वह निकलवाने के लिए कहे। दाम पूछे तो कांति को विश्वास ही नहीं हुआ कि इतना खूबसूरत और चार तोले का लगने वाला वह झुमका सेट केवल दो हज़ार का हो सकता है। अब देखिए ये जो गहना है ये एक ही नज़र में भा जाने वाला है। उसे बहुत अच्छा लगा और उसने जब दाम पूछा तो यह दो हज़ार के थे और चार तोले का था। दुकानदार रमा का परिचित था, इसी वजह से उसने कांति के आग्रह पर न केवल उस झुमके सेट को शोकेस से अलग निकाल निकाल कर रख दिया, वरना यह भी वादा कर दिया कि वह दो दिन तक इस सेट को बेचेगा भी नहीं। अब देखिए यह जो दुकानदार था रमा का परिचित था और इसी वजह से कांति के आग्रह पर, मतलब कांति को यह जो झुमके का सेट है काफ़ी अच्छा लगा और इसे खरीदने के लिए उसने शोकेस से अलग निकाल कर रखने के लिए कहा और दुकानदार भी तैयार हो गया और उसने यह वादा भी कर दिया कि दो दिन आप नहीं आएंगे, दो दिन के बाद आएंगे, फिर भी यह सेट आपके लिए बाजू में रख देंगे, इसे बेचेंगे नहीं। पहले तो कांति ने सोचा कि सर्वेश से खरीदवाने का आग्रह करे, लेकिन मार्च का महीना और इनकम टैक्स के टेंशन से घिरे सर्वेश से कुछ कहने की उसकी हिम्मत नहीं पड़ी। अब देखिए पहले तो उसे लगा अपने पति को ये बात कहूँगी तो वो मुझे पैसे देंगे, लेकिन उसके समझ में आया कि मार्च का महीना है, मार्च के महीने में यह साल का आखिरी महीना होता है, मतलब जो आर्थिक काम होते हैं इसके लिए यह मार्च का महीना आखिरी होता है और तभी इनकम टैक्स भी देना पड़ता है। तो इस टेंशन से घिरे सर्वेश से कुछ कहने की उसकी हिम्मत ही नहीं पड़ी। अब देखिए इसमें इनकम टैक्स यह शब्द अंग्रेजी आया है। कृति पत्र में यदि आपको पूछा जाएगा कि इस परिच्छेद में आया हुआ अंग्रेजी शब्द लिखिए तो यह शब्द यहाँ आप लिख सकते हैं। अपनी सारी जमा पूंजी इकट्ठा कर वह दूसरे ही दिन जाकर वह सेट खरीद लाई। देखिए उसे तो वो झुमके का सेट काफ़ी अच्छा लगा हुआ था, लेकिन उसके पास जो जमा हुए पैसे थे उसमें से उसने यह सेट खरीद लिया। अगले हफ्ते अपनी मैरिज एनिवर्सरी की पार्टी में पहनेगी। अगले हफ्ते उनके शादी की सालगिरह थी। मैरिज एनिवर्सरी मतलब शादी की सालगिरह। उसकी जो पार्टी होगी उसमें वह पहनेगी, तभी सर्वेश को बताएगी, तभी अपने पति को वह बताएगी कि बचे हुए पैसों में से उसने यह झुमका लिया है। यह सोचकर उसने सर्वेश के घर में किसी को भी कुछ नहीं बताया। अब देखिए ये सरप्राइज उसे शायद देना था, इसीलिए उसने किसी को भी इस बात की खबर नहीं दी। आज सुबह रमा के आने पर जब कांति ने उसे झुमके दिखाए तो अरे इसमें बगल वाला मोती तो टूटा हुआ है। अब देखिए, घर में यह झुमके का सेट आया है, अपनी सहेली आई, फिर से एक बार उन्होंने यह झुमके अपने सहेली को दिखाए तो सहेली के ध्यान में आया कि अरे इसमें तो बगल वाला मोती, बगल वाला मतलब पास वाला मोती तो टूटा हुआ है, कहकर रमा ने झुमके के एक टूटे मोती की तरफ इशारा किया। तो उसने भी ध्यान दिया, तो उसने भी देखा कि अरे हाँ, ये तो सच है कि यहाँ का एक मोती टूटा हुआ है, अभी चलकर ठीक करा ले तो बिना किसी अतिरिक्त राशि लिए ठीक हो जाएगा, वरना बाद में वह सुनार माने या न माने। अब देखिए, सहेली ने देखा है, उनके समझ में आया है कि इसका मोती टूटा हुआ है, तो उन्होंने सोचा कि चलो अभी जाकर ठीक कर लेते हैं, नहीं तो यदि बाद में जाएंगे, क्योंकि यह सोने की चीज़ है, बाद में जाते हैं तो पैसे भी लगते हैं, अतिरिक्त मतलब ज़्यादा राशि, ज़्यादा पैसे लगेंगे, तो चलो अभी जाकर उसे ठीक कर, करवाते हैं। सुनार माने या ना माने, बाद में हम जाएंगे बहुत दिनों के बाद तो सुनार नहीं मानेगा। ऐसा सोचकर वह तुरंत ही रमा के साथ रिक्शा करके सुनार के यहाँ चली गई। और सुनार ने भी कहा, अरे बहन जी, यह तो मामूली सी बात है, मामूली सी मतलब साधारण सी बात है, अभी ठीक हुई जाती है, मतलब अभी मैं ठीक करा देता हूँ। कहकर आधे घंटे में ही झुमका न केवल ठीक करके दे दिया, आगे भी कोई छोटी मोटी खराबी हो तो निसंकोच अपनी ही दुकान समझकर आ जाइएगा। देखिए, इस सुनार में तो काफ़ी इंसानियत नज़र आती है, भला इंसान लगता है जो अपने यहाँ आए हुए ग्राहक के साथ एक अच्छी बातें भी करता है। तो देखिए, उसने कहा कि अभी तो ठीक करा देता हूँ, आगे भी कोई छोटी मोटी खराबी हो, कोई गहने हैं, उनके बारे में कोई बात हो तो आप निसंकोच अपनी दुकान समझकर आ जाइएगा। एक विश्वास इस सुनार ने अपने ग्राहक को दिया है। घर आकर कांति ने झुमके का पैकेट मेज पर रख दिया और घर के कामकाज में लग गई। अब देखिए, ये चीज़ वह ठीक करा कर लाई है, घर आकर उसने वो रख दिया और अपने कामकाज में लग गई। अब कामकाज निपटाकर जब कांति ने पैकेट को अलमारी में रखने के लिए उठाया तो उसमें एक ही झुमका नज़र आ रहा था। सारे कामकाज हो गए, उसने फिर से झुमका, झुमके का पैकेट खोला, देखा तो उसमें एक ही झुमका था। दूसरा झुमका कहाँ गया, यह कांति समझ ही नहीं पा रही थी। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि भाई एक झुमका कहाँ गया। सुनार के यहाँ से तो दोनों झुमके लाई थी, इतना कांति को याद था। देखिए, यहाँ तक हमने इस पाठ को, इस कहानी को पढ़ा है। अब इस कहानी में आए हुए जो कठिन शब्द है, मुहावरे हैं, उसके अर्थ आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। जब हमारा भाग दो भाग दो का अध्ययन हो जाएगा, तब हम इसका स्वाध्याय लिखेंगे। आपको यह जो पाठ है, यह समझने के लिए आपको आपका पाठ्यपुस्तक आपके सामने होना चाहिए, तब यह पाठ आपको अच्छी तरह से समझेगा। यहाँ तक यह पाठ पढ़ा, आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे पूछ सकते हो। अगला जो पाठ है भाग दो में अगली तासिका को देखेंगे। धन्यवाद।